और अपनी हाई का साइड इंची का टायर मिल जाता है, इसमें सिक्सटीन इंची का टायर मिलता है। तो थोड़ा सा सस्पेंशन आपको इसकी ही है, ये भी चार स्टार लेके आई थी, हो सकता है ये भी कंट्रोल और अपना आइडल स्टॉप का बंद ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। ग्लोव बॉक्स भी अपना डिसेंट मिल जाता है। Hey guys welcome back to this channel आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं हाईराइडर वर्सेस ब्रेजा का। अब देखो यार, वैसे तो इन दोनों का कोई कंपेरिजन बनता नहीं है, क्योंकि जो अपनी हाईराइडर है, ये अलग सेगमेंट की गाड़ी है। ये क्रेटा सेल्टोस एस्ट्रा टाइप की गाड़ियों से टक्कर लेती है और जो अपनी ब्रेजा है, ये अपनी नेक्सॉन सोनेट वेन्यू टाइप सी टाइप की गाड़ियों से टक्कर लेती है, क्योंकि जो अपनी ब्रेजा है, ये अपनी चार मीटर के अंदर अंदर रहने वाली है और जो अपनी हाईराइडर है, ये साढ़े चार मीटर के अंदर अंदर की गाड़ी है। लेकिन हम एज अ प्राइस पॉइंट गाड़ी के प्राइस पॉइंट से हम कंपैरिजन करेंगे, क्योंकि जहाँ पे आपको हाईराइडर का बेस मिलता है, वहाँ पे आपको ब्रेजा का जेड एक्स आई वेरियंट मिल जाता है। और जेड एक्स आई वेरियंट का एक छोटा सा ब्रीफ दे दूँ तो जेड एक्स आई में आपको सनरूफ एलॉय व्हील्स सारी चीज़ें आपको मिल जाती है डी वगैरह सब आपको मिल जाता है। और अगर आपको ब्रेजा की प्रॉपर वीडियो देखनी है जेड एक्स आई की तो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी, जिसमें मैंने ब्रेजा जेड एक्स आई का प्रॉपर वीडियो बना रखा है तो आप वो वीडियो भी जाके देख सकते हो। लेकिन आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं Brezza V X I versus Hyryder base. ये जो सामने खड़ा है, ये ब्रेजा का वी एक्स आई वेरियंट है, जो कि अप्रॉक्स अप्रॉक्स अपने फरीदाबाद में दस लाख सत्तर हज़ार की आ जाती है, टेन पॉइंट सेवेंटी ऑन रोड आ जाती है विदाउट एसेसरीज। अगर आप एसेसरीज के साथ लेते हो तो करीब करीब ग्यारह लाख बीस हज़ार के आसपास आपको ये गाड़ी पड़ जाती है। ये वी एक्स आई वेरियंट है, मैं बताना चाहता हूँ। और जो अपनी हाईराइडर है, ये टोयोटा हाईराइडर का ई वेरियंट है, जो कि बेस वेरियंट है। जो न्यू व्यूअर्स हैं उन लोगों को मैं बता रहा हूँ, ये हाईराइडर का बेस वेरियंट है। ये हमने बारह लाख पैंतीस हज़ार की ली थी ऑन रोड, बारह लाख पैंतीस हज़ार की ये आ जाती है। और ये इसका अगर जेड एक्स आई वेरियंट देखा जाए, इससे जो अपर मॉडल है वो ट्वेल्व पॉइंट फिफ्टी के आसपास आराम से आ जाती है अपने एन सी आर में। लेकिन तो हम एज अ प्राइस पॉइंट में कंपैरिजन करेंगे, प्राइस पॉइंट्स में कंपैरिजन का ये वीडियो बन सकता है। और काफ़ी जो व्यूअर्स है वो मेरे से कह रहे थे यार कि अपना ब्रेजा का कंपैरिजन लाओ हाईराइडर से। तो चलो भाई ये वीडियो आप स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता मैं आपको बता दूं कि भाई हमने एक ग्रुप बनाया है हाईराइडर ओनर्स का टेलीग्राम में। अगर आपको ऐड होना है तो आप ऐड हो सकते हो। अगर आपके पास हाईराइडर है या आप लेने की सोच रहे हो तो आप ऐड हो सकते हो। टेलीग्राम में ग्रुप बनाया है हाईराइडर ओनर्स का, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो भाई अब वीडियो को करता हूँ मैं स्टार्ट, और स्टार्ट करता हूँ मैं दोनों गाड़ी के फ्रंट से। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो अपनी ब्रेजा है ये फेस लिफ्टेड है, मतलब 2022 में जो गाड़ी का ब्रेजा का फेस लिफ्ट आया था, ये वो वाला वेरिएंट है, आप लोगों को पता ही होगा। तो जो गाड़ी की चौड़ाई है ना, जो विड्थ है गाड़ी की, दोनों की सेम है। आपको लग रहा होगा कि हाईराइडर ज़्यादा चौड़ी है, लेकिन जो गाड़ी की चौड़ाई है ना ऑलमोस्ट सेम है। 1795 mm की गाड़ी की विड्थ है अपनी हाईराइडर की, और जो अपनी ब्रेजा की विड्थ है ये भी 1795 mm की विड्थ है। गाड़ी की जो चौड़ाई है ना वो दोनों अप्रॉक्स अप्रॉक्स सेम है। बस अगर अगर ब्रेजा की बात करूं तो भाई ब्रेजा थोड़ी बॉक्सी डिज़ाइन टाइप की है, और जो अपनी हाईराइडर है, ये जो टोयोटा हाईराइडर है, ये थोड़ी इलेक्ट्रिक टाइप की है। मतलब 10 साल बाद भी इसका जो लुक है ये पुराना नहीं होगा, जहाँ तक मेरे को आइडिया है। बाकी आप कमेंट करके बताना कि भाई दोनों का लुक्स आपको किसका ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब मैं गाड़ी के फ्रंट से स्टार्ट करता हूँ। पहले मैं ब्रेजा के फ्रंट से स्टार्ट करता हूँ कि ब्रेजा के फ्रंट में आपको क्या क्या मिलता है। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, ये वी एक्स आई वेरिएंट है। ये 1500 सीसी का इंजन आता है, डीजल में नहीं आता, सिर्फ पेट्रोल में ही आता है। 1.5 सीसी का इंजन आता है, फोर सिलेंडर के सीरीज़ का जो अपना डुअल जेट आया वो आता है। और ये जो उसका फ्रंट है ये कुछ आपको ऐसा लगेगा।
अब मैं बताना चाहता हूँ, ये ब्रेजा का वी एक्स आई वेरियंट है, आपको इसमें फॉग लैम्प्स नहीं मिलते, ये आफ्टर मार्केट ओनर ने लगा रखे हैं। और ये जो फॉग लैम्प्स आपको सिर्फ जेड एक्स आई और जेड एक्स आई प्लस में ही फॉग लैम्प्स मिलेंगे, एल एक्स आई और वी एक्स आई में आपको फॉग लैम्प्स नहीं मिलेंगे। आपको वी एक्स आई से ही सिंगल प्रोजेक्टर मिल जाता है, पायलट लैम्प मिल जाती है और इंडिकेटर का ही मिल जाता है। ये सिंगल ही प्रोजेक्टर है जो कि आपका हाई और लो का काम करेगा। और जो ग्रिल है ये कुछ आपको ऐसी मिल रही है, ग्लॉसी टाइप की है, ग्लॉसी टाइप में आपको ये ग्रिल मिल जाएगी, सुजुकी की बैजिंग मिल जाएगी। और जो इसका हुड है ना, ये काफ़ी अच्छा, मतलब ऊपर ये जो है ना, ये इंक्रीज़ कर दिया गया है पहले से। पहले की ब्रेजा एकदम फ्लैट हुड था और जो अपनी न्यू वाली ब्रेजा है उसका थोड़ा हुड ऊपर की साइड में कर दिया है। मेरे यहाँ पे अप्रॉक्स अप्रॉक्स आ जाता है इसका जो हुड है। तो ये था फ्रंट लुक अपना ब्रेजा का। टोयोटा हाइराइडर के बेस वेरिएंट के फ्रंट लुक पे आ जाते हैं। जो टोयोटा हाइराइडर का जो फ्रंट लुक है ये कुछ आपको ऐसा दिखेगा। बताना चाहता हूँ जो गाड़ी की विड्थ है दोनों की सेम है, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, one seven nine five M M, one seven nine five M M. तो भाई जो टोयोटा हाइराइडर में आपको डी आर एल से मिल जाती है, बेस मॉडल से ही डी आर एल आपको बेस से ही मिल जाएगी, टॉप में भी यही है और अपना बेस में भी यही है। और आपको यहाँ पे सिंगल प्रोजेक्टर मिलता है, आपको कोई फॉग लैम्प्स नहीं मिलते। और ये सिंगल प्रोजेक्टर है जो कि आपके हाई बीम और लो बीम का काम करता है और इसमें आपको हेलोजन मिल रहे हैं, देख सकते हो भाई। बेस मॉडल से ही आपको ना डी आर एल्स मिलने लग जाती है, काफ़ी अच्छी बात लगी मुझे हाइराइडर में। गाड़ी का जो इंजन है ये भाई सेम ही है जो इसमें आता है, 1.5 सीसी का के सीरीज़ का डुअल जेट इंजन है, मारुति सुजुकी का ही इंजन आता है इसमें। और जो ग्रिल है ये अपनी पूरी ग्लॉसी टाइप में है, पूरी ग्लॉसी है। और जो अपना जो ये नीचे का है ये भी पूरा ग्लॉसी ट्रीटमेंट दे रखा है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। ये भी पूरा अपना ग्लॉसी में ही रहने वाला है। तो भाई ये था कुछ फ्रंट लुक दोनों गाड़ियों का। अब आप खुद कमेंट करके बताओ आपको दोनों गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। अब मैं आपको एक बार गाड़ी का बोनट भी चेक करा देता हूँ कि भाई गाड़ी में सेम इंजन मिल रहा है तो वो भी आपको एक बार दिखा देता हूँ, क्योंकि दोनों गाड़ियों में सेम ही इंजन आता है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ टोयोटा हाइराइडर में आपको जो बेस वेरिएंट है उसमें आपको मारुति सुजुकी का ही इंजन मिलता है, ये सेम इंजन आपको उस गाड़ी में भी मिलता है। अब मैं ये भी बताना चाहता हूँ, अगर आप इसका एस हाइब्रिड लेते हो, प्रॉपर हाइब्रिड लेते हो हाइराइडर का, तो उसमें आपको टोयोटा का इंजन मिलता है, 1.5 थ्री सिलेंडर मिलता है, जो प्रॉपर टोयोटा का इंजन है, प्रॉपर टोयोटा की जो बैटरी है, टेक्नोलॉजी है हाइब्रिड की, वो यूज़ करी गई है। ये अपना वही है मारुति सुजुकी का इंजन है। और यहाँ पे अभी ब्रेजा का दिखा देता हूँ, ब्रेजा का भी देखो सेम ही इंजन है, ये ऑलमोस्ट पूरा सेम इंजन है अपना, जो अपना हाइराइडर में आ रहा है सेम ही इंजन है मारुति सुजुकी का, के सीरीज़ का इंजन रहने वाला है अपना ये। हुड की बात करूँ तो भाई दोनों का जो हुड है ना, आ, इसका मैं फील कर रहा हूँ, इस हुड का मैंने फील कर लिया है। अब मैं अपनी गाड़ी का हुड एक बार उठा के देखता हूँ। तो भाई मेरे को कहीं हद तक ना हाइराइडर का हुड थोड़ा ज़्यादा भारी लग रहा है कंपेयर करा जाए ब्रेजा से। साइड लुक भी दिखा देता हूँ, क्योंकि दोनों गाड़ियाँ ना प्राइस पॉइंट के हिसाब से दोनों गाड़ियाँ कंपेयर करी जा सकती है। तो ये कुछ साइड लुक रहने वाला है अपनी दोनों गाड़ियों का। देख रहे हो भाई, ब्रेजा थोड़ी आपको छोटी लग रही होगी क्योंकि जो ब्रेजा है चार मीटर के अंदर अंदर है और जो अपनी हाइराइडर है ये अपनी 4.4 मीटर के अंदर अंदर है।
इसीलिए थोड़ी सी आपको ब्रेजा हल्की सी छोटी लग रही होगी। अब मैं टायर साइज़ की बात करूँ तो भाई टायर साइज़ अपना इसमें आता है। आप ब्रेजा का टॉप मॉडल लो या बेस मॉडल लो, आपको ब्रेजा में सेम साइज़ मिलेगा two one five sixty sixteen सोलह इंची का टायर मिलेगा। और जो एलॉय व्हील्स है, ये वी एक्स आई में नहीं मिलते वी एक्स आई में सिर्फ आपको रिम्स ही मिलते हैं। ये जो कार के ओनर ने आफ्टर मार्केट लगा रखे हैं, मतलब एसेसरीज में लगा रखे हैं बाय मारुति, तो इसीलिए ये एलॉय व्हील्स आपको दिख रहे हैं, वरना वी एक्स आई में एलॉय व्हील्स नहीं दिखते। गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो ब्रेजा में आती है 198 mm की ग्राउंड क्लियरेंस, और जो हाईराइडर में आती है वो 210 mm की ग्राउंड क्लियरेंस आती है। और हाईराइडर का टायर साइज़ भी दिखा देता हूँ, जो अपनी हाईराइडर में टायर साइज़ आ रहा है ये two one five sixty seventeen आ रहा है, दो सौ पंद्रह साठ सत्रह सत्रह इंची का टायर मिल रहा है। बेस मॉडल में भी आपको सत्रह इंची का ही मिल रहा है, टॉप में भी आपको सत्रह इंची का ही मिल रहा है। बात करूं भाई गाड़ी की ब्रेकिंग की, तो जहां पे ब्रेजा में आपको सिर्फ दो ही डिस्क मिलती है, जैसे कि आप देख रहे हो फ्रंट में डिस्क है और अपनी रेयर में ड्रम है, और अपनी हाईराइडर में चारों डिस्क मिलती है, फ्रंट में भी डिस्क है और ये पीछे भी डिस्क है, आपको अगर दिख रही हो यहाँ से। तो ये थोड़ा प्लस पॉइंट हो जाता है हाईराइडर के साथ कि इसमें चारों डिस्क आ रही है। टायर साइज़ भी इसमें अपना सत्रह इंची आ रहा है बेस मॉडल से ही। अब मैं आपको एक और डिफरेंस भी दिखा देता हूँ भाई दोनों गाड़ियों का। अपनी जो ब्रेजा है ये three double nine five M M की इसकी लेंथ है, और जो नेक्सॉन की लेंथ थी वो थ्री डबल नाइन थ्री थी। तो नेक्सॉन से ब्रेजा हल्की सी लंबी है, और डिफरेंस आप देख सकते हो भाई ये फोर पॉइंट फोर मीटर की गाड़ी है, और ये डिफरेंस है अपना। जहाँ पे अपनी हाईराइडर थोड़ी सी बाहर की साइड निकली पड़ी है, वहाँ पे जो ब्रेजा है ये अंदर की साइड दबी हुई है। ये डिफरेंस है अपना चार मीटर का और साढ़े चार मीटर की गाड़ी का, देख सकते हो आप। देख रहे हो कि हाईराइडर थोड़ी सी बाहर निकली पड़ी है, अगर मैं ऐसे दिखाऊँ तो थोड़ी सी हाईराइडर बाहर निकली है, और जो ब्रेजा है थोड़ी सी अंदर दबी हुई है, क्योंकि three double nine five M M की इसकी लेंथ है और ये फोर पॉइंट फोर मीटर की गाड़ी रहने वाली है। रेयर में आ गया हूँ, रेयर लुक भी दिखा देता हूँ आपको। जो गाड़ी के जो टोयोटा हाईराइडर के बेस वेरिएंट में आपको डिफॉगर मिल जाता है, ये देख लो डिफॉगर मिल जाता है आपको। टेल लैंप्स आपको कुछ ऐसी मिल जाती है, चारों सेंसर मिल जाते हैं आपको, एक दो तीन और ये अपना चार, चारों सेंसर मिल जाते हैं आपको। और आपको ई ई नियो ड्राइव, आपको ई नियो ड्राइव की बैजिंग भी मिल जाती है, इससे पता लगा सकते हो कि ये बेस वेरिएंट है। और आपको शार्क फिन एंटीना भी मिल जाता है। दोनों गाड़ियों में आपको रूफ रेल्स नहीं मिलती क्योंकि ये वी एक्स आई है और ये अपना बेस मॉडल है। और जो ब्रेजा है, ब्रेजा का रेयर लुक कुछ ऐसा रहने वाला है। अब देखो दोनों गाड़ियों की चौड़ाई है ना, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था, दोनों गाड़ी की जो चौड़ाई है सेम है, one seven nine five M M, one seven nine five M M. तो इसीलिए गाड़ी दोनों चौड़ी ही है। ब्रेजा के वी एक्स आई में भी आपको डिफॉगर मिल रहा है, शार्क फिन एंटीना भी मिल रहा है, मतलब दोनों गाड़ियों में डिफॉगर तो चलो मिल ही रहे हैं। टेल लैंप्स आपको कुछ ऐसी मिल जाती है, ये फुल्ली अपनी एलईडी में रहने वाली है और ये पहले से काफ़ी अच्छी भी लग रही है पुरानी ब्रेजा से कंपेयर करा जाए तो। और ब्रेजा की बैजिंग मिल जाती है आपको ऐसी। और नीचे कुछ सिस्टम ऐसा रहता है, ये मैट ब्लैक में है अपना, पूरा मैट ब्लैक है और ये अपना रिवर्स सेंसर है जो कि अपने चारों मिल रहे हैं, एक दो तीन, चार, चारों रिवर्स सेंसर अपने को मिल रहे हैं। टोयोटा हाईराइडर के बेस वेरिएंट में भी आपको चारों रिवर्स सेंसर मिल रहे हैं और अपनी ब्रेजा में भी रिवर्स सेंसर आपको चारों मिल रहे हैं। ये आपको स्मार्ट हाइब्रिड की बैजिंग मिल जाती है, वही सेम है जो सीट के नीचे बैटरी रखी रहती है, वही फंक्शन इसमें भी है, बस इसमें नियो ड्राइव दे दिया गया है, इसमें स्मार्ट हाइब्रिड है। तो रेयर लुक कुछ ऐसा है। अपनी जो हाईराइडर है टोयोटा हाईराइडर के बेस वेरिएंट से ही आपको ये जो ये प्लेट है, ये जो अपना ग्लॉसी ट्रीटमेंट मिलता है और यहाँ पे आपको मैट ब्लैक मिलता है। तो ये अब आपके ऊपर है कि आपको आ, कैसी गाड़ी चाहिए, आपको चार मीटर की गाड़ी चाहिए या आपको साढ़े चार मीटर की गाड़ी चाहिए, क्योंकि इंजन वाइज तो दोनों का सेम है। टोयोटा हाईराइडर के बूट स्पेस में आ जाते हैं कि भाई बूट स्पेस में कितना मिल रहा है आपको। तो भाई ये अपनी टोयोटा हाईराइडर का बूट स्पेस है जो कि 370 लीटर्स है, 370 लीटर का बूट स्पेस है। अभी मेरी गाड़ी का कवर रखा हुआ है, इसे इग्नोर करना, लेकिन 370 लीटर है। और जो आपको स्पेयर टायर है ये 17 इंची का ही मिलता है, सेम साइज जो कि चारों में लगे, two one five sixty seventeen. ये आपको जो सीट है ये फोल्डेबल भी है, अपनी अपनी सिक्सटी फोर्टी फोल्डेबल भी हो जाती है सीट। अब आ जाते हैं अपनी ब्रेजा के बूट स्पेस में। भाई ब्रेजा में अपने को कितना मिल रहा है, तो ब्रेजा में भी आपको नीचे से बटन मिलता है और ये रिवर्स सेंसर आफ्टर मार्केट लगा पड़ा है, रिवर्स सेंसर नहीं, रिवर्स कैमरा आफ्टर मार्केट लगा हुआ है। तो ये भाई तीन सौ तीन सौ अट्ठाईस लीटर का बूट स्पेस है, थ्री टू एट लीटर का बूट स्पेस रहने वाला है ये अपना, और काफ़ी हद तक ठीक है देखा जाए तो। ब्रेजा सीट अपनी सिक्सटी फोर्टी तो नहीं है, लेकिन ये जो पूरी सीट है ना, ये पूरी सीट अपनी फोल्ड हो जाती है, यहाँ से ऊपर करके पूरी सीट फोल्ड हो जाती है, तो बूट स्पेस और भी अपना बढ़ सकता है। मैं आपको करके दिखाता हूँ, अभी तो हो नहीं रहा, वरना ये जो अपनी सीट है ये भी फोल्ड हो जाती है, तो आप और भी अपना सामान रख सकते हो। आपको डिफॉगर भी मिल जाता है यहाँ पे। तो भाई ये कुछ लुक है अपनी बूट स्पेस का। इसमें 370 मिल जाता है, इसमें 328 लीटर मिल जाता है, क्योंकि ये साढ़े चार मीटर की गाड़ी है, चार मीटर की गाड़ी है, तो कुछ तो डिफरेंस होगा ही ना। अब मैं आपको एक बार इसका इंटीरियर भी दिखा देता हूँ, ब्रेजा का इंटीरियर दिखा देता हूँ। ब्रेजा वी एक्स आई का इंटीरियर में आपको क्या क्या मिलता है, तो उसका बूट करता हूँ बंद। मैं ब्रेजा का इंटीरियर दिखा देता हूँ। ब्रेजा वी एक्स आई में आपको कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता है। एंड आपको जो ओ आर बी एम है ये अपना फोल्डेबल भी है और अपना एडजस्ट भी है, मतलब आप इसे फोल्ड भी कर सकते हो और एडजस्ट भी कर सकते हो। मेरे को उम्मीद नहीं थी यार कि वी एक्स आई में आपको फोल्डेबल भी मिलेगा, लेकिन मिल रहा है इसमें। इंटीरियर कुछ ऐसा रहने वाला है, ये ब्रेजा वी एक्स आई का इंटीरियर रहने वाला है। और एक बार मैं सीट हाइट का भी देख लूँ तो वी एक्स आई में आपको सीट हाइट का भी मिल रहा है। काफ़ी अच्छी बात लगी मेरे को, बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि वी एक्स आई में भी आपको सीट हाइट का मिलेगा। और ये कुछ अपना इंटीरियर है, मैं एक बार सीट पीछे कर लेता हूँ। अब मैं इसका गेट बंद करता हूँ तो वैसे ही फील हो रहा है जैसे मैं अपनी गाड़ी का गेट बंद करता हूँ। तो ये कुछ इंटीरियर है। अब ये वी एक्स आई वेरिएंट है, इसीलिए आपको इसमें टच स्क्रीन मिल जाता है सेवन इंची का, जो कि अभी मैं आपको एक बार ऑन करके दिखा देता हूँ। यहाँ से इसमें ऑन होता है, ये कुछ मीटर रहने वाला है अपनी गाड़ी का। और ये देखो भाई ऑटो फोल्डेबल है अपना ये। ठीक है? और ये अपना कुछ ऐसा आ, मिल जाता है स्पीडोमीटर ब्रेजा वी एक्स आई का। और जो अपना स्टेयरिंग है ये अपना सिर्फ़ और सिर्फ़ ऊपर नीचे कर सकते हैं टिल्ट कर सकते हैं। और ऐसी कोई टच स्क्रीन मिल जाती है। ये सेम टच स्क्रीन अपनी हाई में भी मिलती है, लेकिन हाई के एस वेरिएंट में मिलती है सेवन इंची की। और ये भी जहाँ तक मेरे को आइडिया है सेवन इंची का ही है, या शायद नाइन इंची का है। बाकी आप कमेंट करके बताना कि भाई सेवन इंची का है या ये नाइन इंची का है। टच स्क्रीन अगर मैं उसकी बात करूँ भाई टच रिस्पॉन्स ऑलमोस्ट ओके है। आपको यहाँ पे स्टेयरिंग माउंट्स भी मिल जाते हैं। यहाँ पे नहीं मिलता, सिर्फ़ यहीं पे मिलता है। डी कट स्टेयरिंग मिल जाता है, फ़ोन पिक करने का भी मिल जाता है आपको। और यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है, जो कि अपनी हाईराइडर के बेस वेरिएंट से आपको मिलने लग जाता है। लेकिन ब्रेजा के बेस वेरिएंट में जहाँ तक मेरे को आइडिया है, अपना ऑटोमेटिक नहीं मिलता है। ये कुछ ऐसा इंटीरियर रहने वाला है। ऑल ब्लैक ही है, ऑल ब्लैक है अपना, जो जहाँ तक मेरे को आइडिया है, और जो क्वालिटी है वो ऑलमोस्ट ओके है। जो बटन्स की क्वालिटी है वो सेम अपनी हाईराइडर जैसी ही है। ये कुछ अपना इंटीरियर रहने वाला है अपनी ब्रेजा वी एक्स आई का 2022 और अपना जो ग्लोब बॉक्स है, ये भी अपनी हाईराइडर जैसा ही है, ना ज़्यादा डीप ना ज़्यादा छोटा। और यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाती है छोटी मोटी। यहाँ पे आपको हैंड हैंड ब्रेक का मिल जाता है। हैंड रेस्ट नहीं मिलता है आपको वी एक्स आई में, हैंड रेस्ट नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको जेड एक्स आई और जेड एक्स आई प्लस में ही आपको हैंड रेस्ट मिलेगा। और ये कुछ पीछे से लुक ऐसा रहने वाला है। आपको जो अपना रेयर हेडरेस्ट है ये भी एडजस्टेबल है वी एक्स आई में, लेकिन आपको एल एक्स आई लेते हो तो एल एक्स आई में आप एडजस्ट नहीं कर सकते। ये जो पीछे वाले दे रखे हैं ना, पीछे की लैम्प की बात करें तो भाई कुछ ऐसी मिल जाती है। मतलब ग्यारह लाख सत्तर हज़ार की गाड़ी है ये विद एसेसरीज। अगर एसेसरीज हटा देता हूँ तो ये दस लाख सत्तर हज़ार के आसपास की ये गाड़ी है, तो उस हिसाब से तो ठीक है यार। पीछे भी बैठ के दिखा देता हूँ, पहले आपको ये दिखा देता हूँ कि ये इतना चौड़ा रहने वाला है अपना। यहाँ पे बोतल वगैरह आराम से रख सकते हैं। और पीछे की बात करूँ तो आराम से मैं बैठा हूँ यार, सीट आराम से बैठा हूँ, मेरे अकॉर्डिंग सेट है ये वाली। और यहाँ पे आप कुछ रख भी सकते हो, ये आपको रेयर एसी वेंट्स भी मिल जाता है, बस इसमें हैंड रेस्ट की कमी है और इसमें कोई कमी नहीं है। आराम से बैठा हूँ यार मैं। लेकिन भाई जो नेक्सॉन में रेयर कंफर्ट था ना, वो अपनी ना हाईराइडर में है और ना अपनी इसमें मिलेगा। ओके ओके मिलेगा, क्योंकि नेक्सॉन में ना अंदर थाई सपोर्ट थोड़ा ज़्यादा है, इसमें थोड़ा सा और हाईराइडर में थोड़ा सा कम लगता है, लेकिन ठीक है अप्रॉक्स प्राइस वाइज देखा जाए तो ठीक है, मतलब कंफर्ट ओके है। मैं गाड़ी का गेट बंद कर लेता हूँ। तो आपका ये जो है हेडरेस्ट, ये आपकी एडजस्टेबल है, ऊपर नीचे कर सकते हो। एल एक्स आई में आपको नहीं मिलता है, वी एक्स आई से स्टार्ट हो जाता है। और कुछ लुक ऐसा रहने वाला है अपना। सीट है, सीट कवर लगे पड़े हैं, कंफर्टेबल फील कर रहा हूँ मैं। और पीछे से लुक कुछ ऐसा रहने वाला है अपनी ब्रेजा का, वी एक्स आई का।
भैया आप कमेंट करके बताना कि आप ब्रेजा का वी एक्स आई लोगे या जेड एक्स आई लोगे या अपनी हाईराइडर का ई वेरिएंट लोगे, या आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप कौन सी गाड़ी लोगे। तो ऑलमोस्ट मैंने आपको ब्रेजा का इंटीरियर दिखा दिया है। अब मैं आपको अपनी हाईराइडर का इंटीरियर दिखा देता हूँ कि हाईराइडर के ई वेरिएंट में आपको क्या क्या मिलता है। अब आपने ब्रेजा का तो इंटीरियर देख ही लिया है, अब मैं आपको एक बार हाईराइडर का इंटीरियर दिखा देता हूँ। ये ई वेरिएंट है अपना, दोनों साइड अपने को रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है और जो अपना ओ आर वी एम है ये फोल्डेबल एडजस्ट दोनों है और ब्रेजा वी एक्स आई में भी ये चीज़ मिल रही है। ये कुछ अपना टोयोटा हाईराइडर का इंटीरियर है, देख सकते हो भाई। बारह लाख पैंतीस हज़ार की ये गाड़ी रहने वाली है और इसका जो ऑल ब्लैक है, ये अपना पूरा ऑल ब्लैक है, यहाँ पे फिनिश है अपनी फैब्रिक की, ये अपनी पावर विंडो की, ये अपना ये अपना फोल्डेबल मिल जाता है, ये इलेक्ट्रिकल एडजस्ट मिल जाता है, पावर विंडो मिल जाती है, क्रोम का ट्रीटमेंट मिल जाता है यहाँ पे। और ये अपना आ गया हाईराइडर का इंटीरियर। तो देखो यार गाड़ी में मेरे को ज़्यादा कोई डिफरेंस तो लगा नहीं, बाकी एक बार मैं एक बार ये गेट लगा देता हूँ। दोनों गाड़ियाँ बस ये थोड़ी ज़्यादा ऊंची ऊंची सी लग रही है क्योंकि वो 198 mm की है, ये 210 ग्राउंड क्लियरेंस है इस गाड़ी का। और इसका मीटर की बात करूँ तो भाई इसका कुछ मीटर आपको ऐसे मिल जाता है, थोड़ा सा इसका बड़ा मीटर मिलता है कंपेयर करा जाए ब्रेजा से, कुछ ऐसा मीटर आपको मिल जाता है। स्मार्ट हाइब्रिड, अभी बोनेट खुला है तो उसका वो दिखा रहा है। तो भाई देख सकते हो भाई इसमें सिर्फ और सिर्फ ई वेरिएंट में आपको म्यूज़िक सिस्टम नहीं मिलता है, बाकी ऑलमोस्ट सारे फीचर आपको मिल जाते हैं। ये जो अपना स्टीयरिंग है ये अपना टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों हैं, और उसमें सिर्फ आपको टिल्ट मिलता है, इसमें दोनों चीज़ आपको मिल जाती है। ये कुछ इंटीरियर रहने वाला है अपनी toyota hyryder E variant का, ये मैनुअल है, उसमें पाँच ही गियर है, उसमें भी पाँच ही गियर आते हैं। और इसमें आपको ट्रैक्शन कंट्रोल और अपना आइडल स्टॉप का बंद, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। ग्लोव बॉक्स भी अपना डिसेंट मिल जाता है। प्लास्टिक क्वालिटी ऑलमोस्ट मेरे को सेम ही लगती है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है, उन्नीस बीस का फ़र्क है बस। बट आपको बेस वेरिएंट से आपको हैंड रेस्ट भी मिल जाता है। सोचो वो वी एक्स आई है उसमें तब भी हैंड रेस्ट नहीं है, लेकिन इसके बेस वेरिएंट में आपको हेड हैंड रेस्ट भी मिल जाता है, आपको हैंड ब्रेक का कंट्रोल मिल जाता है यहाँ पे। और जो अपनी ये सीट है ना, ये जो अपनी सीट है ये अपनी एडजस्टेबल भी है, मतलब बेस वेरिएंट से आप अपना एडजस्ट भी कर सकते हो सीट को। तो ये कुछ अपना ये कुछ अपना इंटीरियर रहने वाला है toyota hyryder E variant का। अब एक बार मैं आपको ब्रेजा का भी इंटीरियर की एक झलक दे देता हूँ छोटी सी। ये है भाई अपनी ब्रेजा का इंटीरियर, देख लिया ना, दोनों गाड़ी का एक बार डिफरेंस कर लेना, दोनों गाड़ियों का इंटीरियर। अब आ जाते हैं अपनी हाईराइडर पे। तो भाई अब आ जाते हैं रेयर सीट में, और ये आगे की सीट मेरे अकॉर्डिंग सेट है और मैं हमेशा अपनी सीट गियर के पास रखता हूँ और ये स्पेस अच्छा खासा मेरे को मिल रहा है, मतलब ऐसी कोई दिक्कत नहीं है स्पेस की, वैसे उसमें भी कोई कमी नहीं है। और इसमें थोड़ा और स्पेस मिल जाता है क्योंकि ये फोर मीटर अबव गाड़ी रहने वाली है। आपको rear AC vents base model से ही आपको मिलने लग जाते हैं और आपको यहाँ पे क्रोम का ट्रीटमेंट मिल जाता है, यहाँ पे आपको लाइटें मिल जाती है जिसे आप ऑन ऑफ कर सकते हो। और ये अभी तो गेट के हिसाब से है। तो इसका इंटीरियर आप पीछे से देखो, सिर्फ और सिर्फ टच स्क्रीन की कमी है यार, और इस गाड़ी में किसी चीज़ की कमी मेरे को नहीं लग रही पर्सनली। पीछे की बात करूँ तो भाई आपको यहाँ पे हेडरेस्ट मिल जाता है जो कि एडजस्टेबल है, और ये भी आपको मिल जाता है। और आपको रेयर सीट में भी हैंड रेस्ट मिल जाता है, काफ़ी अच्छी बात लगी मेरे को।
अपनी ब्रेजा वी में हैंड रेस्ट नहीं है पीछे, लेकिन इसमें इसके बेस वेरिएंट से आपको हैंड रेस्ट मिलने लग जाता है। मतलब बारह लाख पैंतीस हज़ार की ये गाड़ी है। तो आप जस्टिफाई करो भाई, आपको कौन सी वर्थ लग रही है दोनों में से। तो भाई एक स्पेस तो अच्छा है, स्पेस की कोई कमी नहीं। स्पेस तो यार दोनों गाड़ियों में काफ़ी अच्छा है, स्पेस की कमी नहीं है। बस इसका थोड़ा अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा कम लगता है। नेक्सॉन का, जैसे मैंने नेक्सॉन का मैंने किया था तो नेक्सॉन का अंडर थाई सपोर्ट ना मेरे को काफ़ी ज़्यादा हद तक कंफर्टेबल लगा। लेकिन ठीक है यार, प्राइस पॉइंट के हिसाब से भी देखा जाए तो उस हिसाब से ये चीज़ इग्नोर कर, कर सकते हैं। ये चीज़ भी आराम से इग्नोर किया जा सकता है। अब मैं बताना चाहता हूँ कि ये टोयोटा हाईराइडर के ई वेरिएंट में आपको सिर्फ फ्रंट में दो स्पीकर्स मिलते हैं, सिस्टम नहीं मिलता, और पीछे कोई स्पीकर्स नहीं मिलते, सिर्फ आगे दो स्पीकर्स मिलते हैं। आप अपना स्टीरियो लगवा के कपलर कपलर टू कपलर अपना स्टीरियो लगा के और अपना स्पीकर इंजॉय कर सकते हो। और वहीं पे आपको ब्रेजा वी एक्स आई में आपको चार स्पीकर और सात इंची का डिस्प्ले मिल जाता है। तो भाई ये कुछ भाई ये कुछ डिफरेंस था दोनों गाड़ियों में। अब आप देखना आपको कौन सी ज़्यादा अच्छी लग रही है, ब्रेजा अच्छी लग रही है या अपनी हाईराइडर लग रही है, क्योंकि प्राइस पॉइंट के हिसाब से ये वीडियो कंपैरिजन किया जा सकता है आराम से। अब भाई सस्पेंशन की बात करूँ ना, सस्पेंशन दोनों गाड़ियों में सेम ही सस्पेंशन आते हैं। इसमें भी वही सस्पेंशन आता है जो इसमें आता है, सेम ही है, बस फ़र्क क्या है, टायर साइज़ का फ़र्क है। इसमें सेवनटीन इंची का टायर मिल जाता है, इसमें सिक्सटीन इंची का टायर मिलता है। तो थोड़ा सा सस्पेंशन आपको इसका ज़्यादा अच्छा लगेगा क्योंकि इसमें सेवनटीन इंची का टायर मिल रहा है, इसीलिए, वरना देखा जाए तो दोनों गाड़ियों में सेम सस्पेंशन आ रहे हैं बाय मारुति। और अगर आप इसका एस हाइब्रिड लेते हो ना, तो एस हाइब्रिड में आपको जो इंजन है वो टोयोटा का ही मिलता है। एवरेज की बात करूँ भाई, दोनों गाड़ियाँ अप्रॉक्स सेम ही एवरेज दे रही है। जो तेरह चौदह अपने मेजर ट्रैफिक में दे देती है और सत्रह से अट्ठारह ये अपनी लाइट ट्रैफिक में दे देती है, और अपनी हाईराइडर भी अप्रॉक्स अप्रॉक्स यही दे देती है। तेरह चौदह अपनी मेजर ट्रैफिक में देती है और सत्रह से अट्ठारह लाइट ट्रैफिक में आराम से दे देती है। हाईवे में दोनों गाड़ियाँ अप्रॉक्स अप्रॉक्स बाईस से तेईस की एवरेज आराम से निकाल देगी। एवरेज वाइज में आपको ये दोनों गाड़ियाँ निराश नहीं करेगी क्योंकि सेम इंजन आ रहा है। हल्का फुल्का फ़र्क हो सकता है, उन्नीस बीस का फ़र्क हो सकता है क्योंकि हाईराइडर थोड़ी सी भारी है और जो अपनी ब्रेजा का वेट इतना आ रहा होगा और जो हाईराइडर का वेट है वो इतना आ रहा होगा। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि ये जो दोनों गाड़ियाँ हैं, दोनों गाड़ियों का एनकैप टेस्ट है और दोनों गाड़ियों का सेम ही है। ये भी चार स्टार लेके आई थी, हो सकता है ये भी चार स्टार लेके आए क्योंकि ये ब्रेजा के प्लेटफॉर्म में बनी है। जो हाईराइडर है ये ब्रेजा के प्लेटफॉर्म में बनी है, तो हो सकता है भाई अपनी जो हाईराइडर है ये भी चार स्टार लेके आ जाए। बाकी तो देखते हैं, जब टेस्ट होगा तब पता चलेगा। ये थी भाई आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो भाई लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। अगर आपको नेक्सॉन वर्सेस हाईराइडर का डिफरेंस चाहिए या क्रेटा वर्सेस हाईराइडर का डिफरेंस चाहिए तो भाई मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा, आप देख सकते हो। तो भाई ये थी आज की एक वीडियो जिसमें मैंने कंपैरिजन किया था Brezza versus Hyryder as a price point. तो आपको ये वीडियो पसंद आए तो भाई लाइक ज़रूर कर देना भाई, और शेयर भी ज़रूर कर देना अपने दोस्तों के साथ। तब तक के लिए गाइस ओके एंड बाय।